चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद ही तमाम राजनीतिक दल अब फुल ऑन एक्टिव मोड में आ चुके हैं। Mayawati ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपने विरोधियों को आड़े हाथों ले लिया है। Mayawati ने कहा कि प्रदेश में कानून व्यवस्था के हालात बहुत खराब हैं और लोग बसपा की तरफ उम्मीद भरी नजर से देख रहे हैं। साथ ही Mayawati ने कहा कि इस बार चुनावों को धार्मिक रंग देने की कोशिश की जा रही है, जिस पर निर्वाचन आयोग सख्ती से कदम उठाए और चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष तौर पर कराए जाए।
चुनाव पूरे तौर से फ्री एंड फेयर होना चाहिए। इसके लिए हमारी पार्टी का चुनाव आयोग से विशेष अनुरोध भी है, खासकर दलित व अन्य कमजोर वर्गों के लोग अति संवेदनशील पोलिंग बूथों पर अपना वोट डाल सकें। इस मामले में भी चुनाव आयोग को काफ़ी सख्त कदम उठाने होंगे, वरना इन वर्गों के लोग अपना वोट डालने से वंचित रह जाएंगे। प्रदेश में यहाँ एक पार्टी ऐसी भी है जो दूसरी पार्टियों के निकाले हुए लोगों के सहारे व अनेकों पार्टियों के साथ गठबंधन करके इस चुनाव में 403 में से 400 सीटें जीतने का सपना देख रही है और अब इनका ये सपना भी दिनांक 10 मार्च को जरूर हवा हवाई होने वाला है।
Mayawati ने प्रदेश में कानून व्यवस्था को लेकर भाजपा सरकार पर हमला बोला। सपा के बारे में भी कहा कि जोड़-तोड़ वाली पार्टी है, 400 सीटें जीतने का उसका दावा 10 मार्च को हवा हवाई हो जाएगा।
प्रदेश में यहाँ एक पार्टी ऐसी भी है जो दूसरी पार्टियों के निकाले हुए लोगों के सहारे व अनेकों पार्टियों के साथ गठबंधन करके इस चुनाव में 403 में से 400 सीटें जीतने का सपना देख रही है और अब इनका ये सपना भी दिनांक 10 मार्च को जरूर हवा हवाई होने वाला है। अपनी पार्टी के आपराधिक तत्वों को बचाती है और केवल दूसरों के खिलाफ ही पक्षपातपूर्ण कार्रवाई करती है, जैसा कि यूपी में वर्तमान BJP की सरकार में भी हमें काफ़ी कुछ देखने को मिल रहा है, जिस कारण ही यहाँ अपराधियों का अभी भी जंगल राज चल रहा है और जनता बुरी तरह से त्रस्त है।
चुनावों के ऐलान के बाद सपा ने निर्वाचन आयोग से कुछ अफसरों को हटाने की मांग की। सपा का कहना है कि अपर मुख्य सचिव गृह अवनीश अवस्थी और अतिरिक्त मुख्य सचिव सूचना नवनीत सहगल को हटाया जाए। यही नहीं, सपा ने ADG law and order Prashant Kumar और एडीजी अमिताभ यश को भी हटाने की मांग की है। सपा का आरोप है कि अफसर भाजपा के कार्यकर्ता की तरह काम कर रहे हैं।